Shame on you divine feminines. कभी हमारे भी बहुत ब्लॉकेज थे, आज भी है, आज भी चैलेंजेस है, तो क्या ये हमारा कर्मा है? मुझे बताइए, आज मेरे पास पैसा है, मैं शायद पचास से ज़्यादा पैसे हज़ार कमा रही हूँ महीने के, बट मेरे पास हस्बैंड नहीं है, मेरे पास बच्चा नहीं है, मेरे पास माँ नहीं है, तो क्या आप मुझे बोलोगे तुम्हारा कर्मा है? मुझे बताइए, किसी के पास सब कुछ है, शायद मैं अंबानी की बेटी से खूबसूरत हूँ, बट क्या मैं उसको बोलूँ कि ये तुम्हारा कर्मा है? क्योंकि वो तो उसके पास क्या नहीं है, वो एक लाडली बेटी, वो एक प्रिंसेस है। कर्मों के नाम से लोगों को अंडर एस्टिमेट करना, डराना बंद कीजिए। देखो, मैं ये किसी एक के लिए नहीं बोल रही हूँ। मैंने आज एक वीडियो देखा कि कोई है जिसको इनर वर्क खरीदने के लिए पैसे नहीं है। मुझे बताइए, डिवाइन फेमिनाइन की अवेकनिंग हुई तो इनर वर्क का बख्शीश नहीं मिला है उनको। उन्होंने रामदेव बाबा से सीखा है, उन्हें आर्ट ऑफ लिविंग से सीखा है, उन्होंने Reiki से सीखा है, उन्होंने Angel therapy से सीखा है, उन्होंने Aakashik Record सीखा है, उन्होंने Horoscope सीखा है। तो आप भी ये सीखो ना, तो आप भी ये सीखो। और सबसे चीख चीख के बताती हूँ यार, देखो इस चैनल को पॉपुलर कर लो, क्योंकि अब ज़रूरत आन पड़ी है। अब ज़रूरत आन पड़ी है कि Reiki से अपने इनर वर्क स्टार्ट करो। कुछ नहीं करना है। आपको क्या लगता है बहुत बड़ी तपस्या करना है जब तब आपका रियूनियन होगा? आपका रियूनियन जब होना है ना तभी होगा। आप बस थोड़ा सा अनुलोम विलोम प्राणायाम कर लो। मैं क्या करती थी बताते, बीस साल तक मैं चलते चलते वॉक करती थी, बेचैनी होती थी मुझे अंदर, एनर्जी शायद ये, तो मैं दो घंटे वॉक करती थी और वॉक करते करते ही अनुलोम विलोम करती थी। जब मेरे पैर थक जाए तब मैं शवासन में लेट जाती थी और कान को वो गाने सुनती थी जो पसंद है। आजकल कौन से मैंने प्यार किया कि सुनती हूँ, और जो गाना मुझे ऑटोमेटिक ले जाए डीप में, आजकल मुगले आज़म का भी सुनती हूँ, वो प्यार किया तो डरना क्या, मीनिंगली नहीं, मुझे जो डीप में उतरा है। देखो मैं डीप में उतरी, मैंने वो सेंस किया, वो एनर्जी सेंस की, इसीलिए मेरी आवाज़ आपको डीप में उतरने के लिए मदद करती है। क्योंकि सबसे पहले तो मैंने टेस्ट किया, मैंने तो हज़ारों गाने चेक किए, फिर किया, और ऐसे में दो चार आठ जब तक मेरा दिल भर जाए तब तक मैं मेडिटेशन करती थी। उस वक्त मुझे नहीं पता था कि मैं इनर वर्क करती हूँ, इससे कुंडली एक्टिवेशन होगा वगैरह वगैरह, कुछ नहीं पता था दोस्तों। बस यही इनर वर्क है। बाकी सत्रह सौ साठ चीज़ें मुझे बताइए, आप बंद लगाना सीखोगे, आप प्राणायाम के टाइप सीखोगे, आप कलर थेरेपी सीखोगे, आप ये सीखोगे, वो जानकारी के लिए सब ठीक है, यह सब Reiki में सिखाया जाता है। ओके, आप Angel therapy सीखोगे, वो सीखोगे, वो सी-, ये वो इनर वर्क, इनर वर्क ऐसी क्या बड़ी चीज़ है दोस्तों। थोड़ा सा प्राणायाम अगर वो भी नहीं पता आपको तो नाम स्मरण कीजिए, उसमें बहुत पावर्स है। मुझे बताइए मीराबाई ने कौन सा इनर वर्क किया था? माँ सीता ने जब उसको रावण उठा के ले गया, सेपरेशन हुआ, और जो है उन्होंने कौन सा इनर वर्क किया था? उन्होंने तो खाना भी नहीं खाया था, ओके, एक साल तक। ये कर्मों के नाम से डराना और अपना इनर वर्क बेचना कि देखो एक होते हैं ना शंकर पार्वती की फ़ोटो, जो भिखारी बच्चे रास्ते पर आते हैं और दिखाते हैं कि देखो ये जो है माँ पार्वती है। मेरे साथ भी कई बार ऐसे किस्से हुए हैं कि दरवाजे पर कोई आया और मैं तो बहुत बड़ी हूँ, ये हूँ, वो हूँ, मुझे आप ऐसा करोगे तो पता नहीं आपके साथ क्या हो जाएगा। तो माँ मतलब <laughs> माँ को ठुकरा रही हो, इस मंगलवार का दिन है या शुक्रवार का दिन है, देखो तुम्हारे साथ क्या हो जाएगा, पता नहीं, पता नहीं, मैंने जाए चल निकल। तो ऐसे भी लोग आते हैं। तो क्या आप ऐसे भिखारी बनना चाहते हैं जो बाबा शिव और माँ पार्वती को दिखा दिखा के उनका नाम ले लेके आप लोगों को डराना चाहते हो कि यहाँ रियूनियन होते हैं? देखो डिवाइन सोल का कोई कर्मा नहीं होता है। डिवाइन सोल सेवेंथ रेलम से आती है और जहाँ वो ऑलरेडी मुक्त होती है तो वो किसी के कर्मा अपने ऊपर ले लेती है और फिर वो जन्म लेती है सोल पर्पस के लिए। तो इन, इनके अंदर एम्पैथी बहुत होती है, एम्पैथी बहुत होती है, क्योंकि मेरी आंख क्यों भारी हो रही है ऑटोमेटिक इधर वाली। एम्पैथी बहुत होती है, इसलिए दूसरों के कर्मा ये अपने ऊपर ले लेते हैं, दूसरों के लिए बहुत सह लेते हैं। दोस्तों थोड़ा सा कुछ कम करने से नुकसान आपका भी नहीं होगा। देखिए रामदेव बाबा ने फ्री में वीडियो में योगा सिखाया, क्या-क्या सिखाया, और योग का कितना प्रचार हुआ, घर घर में आरोग्य मिला। और आज पतंजलि कितना पैसा कमा रहे हैं और बाबा रामदेव का कितना बड़ा नाम हुआ है। तो इस बात को ज़रा समझिए कि एक लिमिटेड पैसा कमाना है। देखो अब तो पैसा मुझे भी कमाना है, क्योंकि थर्ड डायमेंशन में रहती हूँ मैं, ना मेरा कोई हस्बैंड है, ना मेरा कोई सगा भाई है, ना मेरे फादर कोई अमर पट्टा पहन के आए हैं कि जो मेरे आखिरी सांस तक मेरा साथ देंगे। और जो होता है ना <laughs> प्रॉपर्टी घर से लेना इतना आसान नहीं होता है दोस्तों। तो मैंने सोचा है कि मैं किसी भी झगड़े में नहीं पड़ूंगी, मैं खुद के लिए कमा लूँगी। मुझे मतलब, मतलब, मतलब मैं, अ, मैंने मुझे समझ में आया कि बाबा मेरे साथ है और वो शायद उन्होंने ही ये सब खोला है और आज पे, मेरे पास पैसे आ रहे हैं। तो आपको, आपके पास इनर वर्क खरीदने के लिए पैसा नहीं है, ये आपके कर्मा है, बुरे कर्मा है, जो भी है। देखो भाई, कर्मों के नाम से डराना बंद करो। कोई देखो, कोई इमोशनल ब्लैकमेलिंग कर रहा है कि रीयूनियन तो बस हमारे ही चैनल पे होते हैं और हमारा इनर वर्क खरीदे। देखो, मेरे पास एक लेडी आई, हस्बैंड ने छोड़ दिया और कमाती नहीं, कुछ भी नहीं, उन्होंने भी उनके इनर वर्क खरीदे। तो वो एक्सपेक्ट करती है कि मैं उनको फ्री में Reiki सिखाऊं। मैं सिखाना भी चाहते हो, लेकिन मेरी थकावट देख रहे हो। तो मैं आ, मैंने कहा मेरा पेंडिंग वर्क है थोड़ा सा, वो कंप्लीट करने के बाद मैं आपको सिखाऊंगी। तो कुछ आ, मतलब देखो, मैं अपने कर्मा अच्छे बता भी नहीं सकती, क्योंकि दस लोग और आ जाएंगे, सौ लोग और आ जाएंगे, और I am really sorry, मैं फ्री में आपके इसलिए कुछ नहीं करने वाली, क्योंकि बहुत कर चुकी हूँ जीवन में, वही कर चुकी हूँ। क्या होता है दोस्तों कि अगर मैं फ्री में करने लगी जी और मेरा काम अगर पेंडिंग रहने लगा, तो जिन्होंने अपने मेहनत के पैसे मुझे दिए हैं उनके साथ मैं क्या न्याय कर पाऊँगी। तो जिनकी भी डिवाइन चैनल के अपने चैनल है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि देखिए, अगर आप किसी के लिए कुछ नहीं कर सकते तो उनको इस तरह से अंडर एस्टिमेट करने का आपको अधिकार नहीं है। इन्हीं लोगों के पैसों से आज आप जो है चमक रहे हो। मैंने सुना कि ये चैनल नहीं होता तो आपको इन्फॉर्मेशन, ये डिवाइन फेमिनाइंस के चैनल नहीं होते तो इन्फॉर्मेशन ही नहीं मिलती। मुझे बताइए, अगर ईश्वर को इन्फॉर्मेशन देना है तो स्वप्न में भी देता है, किसी के रूप में भी आपके सामने प्रकट हो जाता है, किसी बुक से भी दे सकता है, किसी प्रवचन से भी दे सकता है। कितने माध्यम है। पहले के ज़माने में जब मीराबाई की अवेकनिंग हुई होगी तो क्या उनके पास मोबाइल था? मोबाइल यहाँ था दोस्तों, सब रिसीव होता है, ड्रीम्स के थ्रू रिसीव होता है, सारी चीज़ों के थ्रू रिसीव होता है। तो ये घमंड छोड़ दीजिए। मैं बहुत प्यार करती हूँ सारी डिवाइन फेमिनाइन से, लेकिन मुझे लगा कि कहीं पे ज़रूरत है बताने की। हो सकता है आगे मुझसे भी बहुत गलतियाँ हों, क्योंकि अब जो एक प्राइवेट, ये जो प्रोफेशनल बनता जा रहा है, मैं हाँ मेरा भी चैनल प्रोफेशनल बनता जा रहा है, क्योंकि अगर मैं किसी से फ़ीस ले रही हूँ तो अच्छा काम करना भी मेरा कर्तव्य है। मैं बीच में छोड़ के चली गई तो फ्री वालों के लिए करते रहो, जो पैसे दे रहे हैं उनको मैं डुबाती रहूँ, ये तो ठीक नहीं होगा। और थर्ड डायमेंशन, हाँ मैं जितना हो सके वीडियोस पे गाइड करूँगी। और दोस्तों, आप इनर वर्क इनर वर्क को इतना बड़ा मत समझो, कुछ नहीं है तो ईश्वर का नामस्मरण भी करो, सौ मालाएं जप करो, वो यही सबसे बड़ा इनर वर्क है। भैरव मंत्र का जप, अरे आपने भैरव मंत्र को क्या समझ के रखा है सीरियसली। इक्कीस माला भैरव मंत्र का जप कीजिए, जॉब लग जाएगी, हर मनोकामना आपकी पूरी होने लग जाएगी, सब कुछ होने लगेगा। उपाय पूछने के मैं, मुझे लगता है मैं इनर वर्क के कुछ वीडियो बताऊं। जब मेरी बॉडी में एनर्जी थी, मैंने बहुत इनर वर्क किया, बहुत किया। बट अब क्या हो गया है कि सारे द्वार खुल गए ऑटोमेटिक मतलब इतना थर्ड आई ओपन हो चुका है, अब Aakashik Record रीडिंग भी करने लगी हूँ। बहुत अच्छे एक्सपीरियंस आया, मुझे पता चला कि मेरा स्पिरिट गाइड जो है जीसस और मदर मेरी है। मैं सेवन्थ रेलम से आई हूँ, मेरे ऑरा का कलर मुझे तो देखो <laughs> मैं सफ़ेद मानती हूँ। और मुझे बताया लास्ट में मुझे वही बताया गया, लेकिन जब मैं क्लास में थी एकदम जब सबके सामने तो मुझे वो फर्स्ट टाइम कर रही थी तो पता नहीं था, लेकिन रिज़ल्ट इतने फास्ट मिलने लगे क्योंकि डिवाइन सोल्स को बड़े फास्ट वो अचीव होता है। बाकी लोगों को बताया जाता है बहुत मुश्किल है, उसमें बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है। देखो आपकी जितनी भी साधना हो, मंत्र साधना हो, मेडिटेशन हो, उससे वो अचीव होता है Aakashik Record. जिसकी एनर्जी ऑलरेडी, मतलब जिसकी थर्ड आई ऑलरेडी ओपन हो, मुझे तो पता चला कि ये Aakashik Record बिना सीखे ही मैं बीस साल से कर रही हूँ। बीस साल से मैं आत्माओं से कनेक्ट हो रही हूँ, बीस बीस साल से सब कर रही हूँ। और देखो आपको ऐसे पीछे भी नहीं पड़ना चाहिए। कोई अगर आपको इनर वर्क नहीं दे रहा है तो पीछे भी नहीं बट क्या हो गया है कि इमोशनल ब्लैकमेलिंग इतनी हो गई है कि हमारे चैनल पे रियूनियन होते हैं, आप देख, आप इसको सीरियसली लो। देखो सच में बताऊं ना, ये मैं मैरिज बिनेज तो निकालो, दिमाग से निकालो, सिर्फ सोल पर्पस की जर्नी है। आपको लोगों से कनेक्ट करवाया जाता है, उनको गाइडेंस आपके थ्रू दिलवाया जाता है, आपको कुछ ना कुछ अच्छा कार्य दिया जाता है कि लोगों को जागृत करो, आप जो है मार्गदर्शन करो, जागृत करो, ये काम आपको दिया जाता है। अगर मैं कहूँ कि भाई आपका जो कर्मा है, जो अभी तक आपके ट्विन से आपकी शादी नहीं हुई, बहुत ऐसी डिवाइन फेमिनाइन से झूठ बोलती है कि उनका रियूनियन हुआ है, सीरियसली बता रही हूँ, झूठ बोलती है कि उनका रियूनियन हुआ है, उनका रियूनियन अभी तक नहीं हुआ है। हुआ होता तो शादी भी हो जाती, फिर किस लिए रुके हो? हाँ, किस लिए रुके हो? किसने रोका है फिर? इतनी एज हो रही है, शादी क्यों नहीं की? क्यों रोते हो वीडियो में? हाँ बताओ ना, रोए थे ना आप भी एक बार। यहाँ पे किसी को टारगेट नहीं करना है क्योंकि वो भी डिवाइन सोल है। बट बहुत हर्टिंग लगा मुझे, बहुत हर्टिंग लगा कि डिवाइन सोल को बोलना कि तुम, तुम्हारे जो है कर्मा है इसलिए तुम जो है इनर वर्क खरीद नहीं पा रही हो। तो मुझे बताइए ये बहुत गलत है। अगर मान लीजिए उसके हस्बैंड है, शादी है, बच्चे, और वो बोले कि तेरे भी कर्मा है, अभी तक तेरे कोई बच्चे नहीं है, शादी नहीं है, कुछ नहीं है, क्या डिवाइन फेमिनाइन बन के घूम रही है, तो आपको कैसा लगेगा बताइए?
इस तरह कर्मों कर्मा कर्मा डरा डरा के कर्मा कर्मा से अपने इनर वर्क बेचना और ख़ुद को बहुत बड़ा भगवान शिव, बाबा शिव, माँ पार्वती का पता नहीं कुछ बोलना, यहाँ पे आके लोगों का कल्याण हो जाता है। कल्याण तो हर जगह हो जाता है। रामदेव बाबा के पास जाने से भी योग सीख लेते हैं लोग, उन वहाँ पे भी उनको फ़ायदा होता है। आर्ट ऑफ लिविंग में भी फ़ायदा होता है, Reiki सीखने से भी फ़ायदा होता है, Angel therapy से भी फ़ायदा होता है, टैरो कार्ड रीडिंग से भी फ़ायदा होता है, Aakashik Record से भी फ़ायदा होता है, Subconscious healing से भी फ़ायदा होता है। कुछ लोग यार मुझे समझ में नहीं आता, बक भौंक भौंक के थक गई हूँ मैं कि Subconscious healing की फ़ीस पाँच सौ रुपये है। मुझे बताइए, सौ दो सौ लोग कांटेक्ट करते हैं, उसमें से एक दो लेते हैं। उनको मैसेज करते करते मैं इतनी थक जाती हूँ। हाय मैम, मैं तो अब मतलब इतनी मरने को आई हूँ, <sighs> मैं हाय भी नहीं बोलती अब किसी को। मैंने सोच लिया अब हाय हेलो सब बंद करना है। पहले मैं फ्री में बात कर ली थी, थी लोगों से, और प-, पता है मेरे पास कभी भी कोई आता है ना सेशन के लिए, तो मैं उनको बोलती हूँ सबसे पहले ultimate sign of twin flame journey मेरा वीडियो देख लो। फिर भी वो मेरे पास आते हैं क्योंकि उनको विश्वास है कि कुछ ना कुछ ये अच्छा ही गाइड करेगी या इसकी आवाज़ से हमारी हीलिंग होगी। एक डिवाइन सोल से जुड़ने का जो आनंद है वो उनको मिलता है। और भगवान ने मुझे इस काबिल समझा दोस्तों, क्योंकि जो भी आता है बस यही बोलता है कि मैम आपके पास एक सच्चाई है, आपके पास एक सच्चाई है, आप जो है <laughs> झूठी मूठी बातें या फंसाना फुसलाना ये नहीं करती। देखो दोस्तों, फ़ायदा तो दोनों का हो रहा है। Subconscious healing इतने सस्ते में अगर आपको मिली है तो मुझे भी पैसे मिले हैं। मैं, मुझे याद है मैं, अ, दो साल पहले ट्वेंटी ट्वेंटी में मैंने जॉब किया था, दस हज़ार रुपये सैलरी फ़िक्स हुई थी, बट उनको लगा था इसको दस हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। होटल जॉब था वो, और बारह घंटे की जॉब थी। ऊपर से बोला जाता था इतनी जल्दी चली जाती हूँ, मतलब बारह घंटे के बाद भी एक्सपेक्टेशन है कि वहीं पे रुके और थोड़ा सा। मुझे लास्ट में पैंतीस दिन काम करके मुझे लास्ट में एक रुपये भी सैलरी नहीं मिली। वहाँ पे मुझे पहले तो बताया गया कि दो वक्त खाना खा सकते हो, बीच में मुझे ताने मारे गए कि भाई तुम दो वक्त खाना खा रही हो। मुझे बताइए नौ बजे सुबह आप आते हो, <laughs> रात के नौ बजे मतलब जाते हो, तो आप कहाँ से घर जाके खाना बनाओगे, सब्जियाँ कब खरीदोगे? और छुट्टियाँ जो थी महीने में दो छुट्टियाँ थी। अगर भगवान इतना दे रहा है मुझे घर बैठे काम दे रहा है, इज़्ज़त और रिस्पेक्ट के साथ दे रहा है, तो मुझे घमंड नहीं करना चाहिए, मुझे भगवान का thank you करना चाहिए और thanks करना चाहिए उन लोगों का भी जिनको आप सेवा दे रहे हो। ओके, मुझे याद है कि मैं कभी गर्म पानी से ना नहाने वाली, उस समय जो है इतना गर्म पानी से नहाती, कमर वमर ज़रा सेक जाए, दिन भर बैठे रहो। वहाँ पे मुझे साई चरित्र पढ़ने भी नहीं दिया जाता था, उनको पसंद नहीं था, कुछ ना कुछ काम पे लगा दिया जाता था। वो खुद को बड़ा बड़े समझते थे। ओके, मुझे एज अ सेक्रेटरी की तरह दिखाना चाहते थे, कोई वीआईपी बैठे हो तो वहाँ पे बैठे रहो। कितने भी बड़े होटल हो दोस्तों, नियत उनकी यही रहती है कि एक लेडीज़ को एक आकर्षण की तरह यूज़ किया जाता है। और मुझे बोला गया था कि यहाँ बैठो, मुझे लगा मेरा तो कोई काम नहीं है, बट यहाँ पे मुझे क्यों बैठना है। इतने घटिया होते हैं लास्ट में, इनकी औकात नहीं है कि ये सैलरी दे सके। समझ रहे हो आप, इनकी औकात नहीं है कि ये सैलरी दे सके। <laughs> मुझे याद है कि यार मुझे खाने के लिए भी ताना दिया गया था। मैंने कहा मुझे खाना ही नहीं है। आपको पता है मैंने जॉब के लिए तीन चार ड्रेसेस खरीदे, पाँच छः ड्रेसेस खरीदे, दो चप्पल के जोड़े खरीदे। उस जॉब के चप्पल में <laughs> चक्कर चक्कर में मेरी एक चप्पल गुम हो गई। और मैंने एक पर्स ख़रीदा, पता नहीं क्या क्या ख़रीदा, मेकअप की चीज़ें ख़रीदी, सब कुछ ख़रीदा। अंत में मुझे सैलरी भी नहीं मिली। और ताने तो ऐसे, मतलब जो उनके बॉस की वो मदर थी, इस तरह वम्पायर थी सचमुच, आत्मा निकाल के खा जाए। लास्ट में भिखमंगों ने मुझे पाँच हज़ार सैलरी तक नहीं दी। तो मुझे बताइए कि मुझे भगवान का आभार मानना चाहिए कि घर बैठे अगर मुझे इतने पैसे मिल रहे हैं, इतने पैसे मिल रहे हैं, तो मुझे ईश्वर का आभार होना चाहिए। आप समझ रहे हो? इस तरह से मत बिहेव कीजिए कि कोई डिप्रेशन में आपके पास आया है, कोई रोते हुए आपके पास आया है और आप उसको बोल रहे कि तेरा कर्मा है, तेरे पास पैसे नहीं है कि तू इनर वर्क खरीद। इतना हर्टिंग लगा सच में मुझे। मैं ओवर इमोशनल हूँ, मैड हूँ, मैं लाइफ में ओवर इमोशनल की सारी हदें पार कर चुकी हूँ। मुझे लगा क्यों ऐसा किसी को रिएक्ट करना, क्यों दुश्मन बनाना, जिस चैनल को हम खुद भी मानते हैं, ओके, खुद भी मानते हैं ये गलत है, ये गलत ही है। और आप अगर डिवाइन फेमिनाइन हो तो आपको थोड़ी सिंपैथी एम्पैथी रखनी चाहिए। जैसे यार एक एक तो मतलब भगवान शिव, बाबा शिव का चैनल है, क्या है, माँ पार्वती का चैनल है। छोटे छोटे बच्चे बस स्टैंड पे मैं देखती हूँ माँ पार्वती और बाबा शिव का एक प्लेट रखी होती है, दो चार पैसे डालो इसके अंदर, यहाँ आके कल्याण हो जाता है। मैं बताती हूँ रियलिटी दोस्तों, ओके।
मेरे पास भी बहुत सेशन आ चुके हैं, मेरे पास 200 क्या 300 आ चुके हैं, <laughs> 300 500 भी हो सकते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में मेरी फ़ीस बहुत कम थी, मेरी फ़ीस बहुत कम थी और मेरे पास सिर्फ सेशन के थ्रू नहीं, मेरे पास Reiki के थ्रू आते हैं तो उनका फ्री में ही सेशन हो जाता है। वो पूछ लेते हैं, मैं बता देती हूँ, दोस्त बन जाते हैं वो, जैसे ग्रुप में दोस्त बन जाते हैं, पूछते रहते हैं कुछ भी। मेरी सोलमेट भी Reiki सीखने के लिए आई थी। दोस्तों क्या बताऊँ मैं, इतने लोगों में से एक भी Twin Flame नहीं था, जस्ट दो तीन लोग, चार लोग, पांच लोग ज़्यादा से ज़्यादा, जो कि मुझसे कनेक्टेड है। क्योंकि आप क्यों इतने खूबसूरत आत्माओं को छोड़ना चाहोगे जब आपको पता है ये ट्विन फ्लेम्स है। तो ये बात है, अ, सिर्फ लोग मिसगाइड ना हो, क्योंकि ऐसे भी लोग Horoscope लिए के लिए आते थे तो Twin Flame के बारे में पूछते थे। मैं उनको बताती हूँ the ultimate sign of Twin Flame journey. मैं, मैं कहना तो कहती हूँ Reiki की सीखने की भी ज़रूरत नहीं आपको, पता चल जाता है चक्रा अवेकनिंग अगर आपकी बॉडी में हुई है, स्पेशली थ्रोट चक्रा, ओके। जैसे भगवान विष्णु के हाथ में जो सुदर्शन चक्र होता है, ऐसा चक्र अगर घूमते हुए अंदर से आपको फील हो रहा है तो आप एक Twin Flame हो। ये मैं सबको बोलती हूँ, क्योंकि इस, अ, जो जर्नी में है थ्रोट चक्र अवेकनिंग होता है और उनको ये साइन मिलता है। अगर ये नहीं हुआ है, ट्विन को देखने के बाद हार्ट चक्र एक्टिवेट हो जाता है, सैक्रल चक्र साल डेढ़ साल दो साल में अवेकनिंग हो जाती है, डिवाइन फेमिनाइन की ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है, पैसे आते हैं हाथ में दोस्तों, जो पहले एकदम हालत उसकी बेकार, मुझे पता है हमेशा वो सीन मुझे याद आता था राम लखन का, कि उसी की प्रॉपर्टी होती है, उसी का सब कुछ होता है और सब कुछ छीन लिया जाता है राखी का, क्या नाम है उसका, राखी है ना, पूरा पुरानी एक्ट्रेस जो अनिल कपूर की मदर होती है, और जो है वो कुछ सामान रखने जाती है तो वो जो होती है उनके हस्बैंड के कज़न की वाइफ, तो बोलती है हाय राम ये तो चोरी कर रही है। फिर वो जो है अमरीश पुरी या कौन होता है या पता नहीं मुझे, वो उसको जो है ऐसे फेंक देता है। तो वो जो एक हमारे मराठी में बैलगाड़ी बुलेट कार्ड क्या बोलते हैं, उसका जो चक्का होता है उसको यहाँ पे लग जाता है। तो वो सीन मुझे हमेशा याद आता है कि लाइफ कुछ ऐसी ही लगती है। मैं, मैं मेरी फैमिली या जो जो प्यार मुझे मिल रहा है, ओके, जो प्यार मुझे मिल रहा है वो देख के मेरी फैमिली मेरे फ्रेंड्स मुझे बोलते हैं कि लोग तुम्हें कितना पसंद करते हैं, कितना प्यार करते हैं। तो मुझे, मैं उनको बोलती हूँ कि ये सब माया है, ओके, सेकंड में गेम पलट सकता है।
सेकंड में। आपने देखा? तो मैं खुश नहीं हो जाती, बहुत बहुत खुश नहीं होती, क्योंकि मैंने वो अपमान भी सहा है। मुझे याद आता है जब मैं, मुझे पता ही नहीं था मेरा डिवोर्स हुआ था, मैं घर के बाहर रात भर बैठी, मिड नाइट को पुलिस बुला के मुझे, जेंट्स पुलिस के, तो जहाँ हाथ नहीं लगाना चाहिए था वहाँ जानबूझ के। तो इस तरह से जो है लेडीज़ को जो है आ, मतलब जो बिल्कुल जिनका सहारा नहीं है उनके साथ क्या-क्या किया जाता है। तो मैं हवा में नहीं हूँ, मैंने इतने बुरे दिन देखे हैं, तो मुझे पता भी नहीं कि मेरा डिवोर्स हुआ है। आपको मारपीट, पुलिस के थ्रू मारपीट करके, क्योंकि मेरी सास जो थी पुलिस में काम करती थी होम डिपार्टमेंट में, तो उस मिडनाइट को उसने औरतें भी बुलाई, जेंट्स भी बुलाए। जेंट्स को हाथ नहीं लगाना चाहिए, वो जानबूझकर ऐसी जगह हाथ लगाएंगे जहाँ नहीं लगाना चाहिए। तो मैं एक वकील की बेटी हूँ, मैं एक ब्राह्मण परिवार से हूँ, मुझे वो सब बर्दाश्त करना पड़ा। इतने बुरे दिन देखे हैं <laughs> मैं क्या बताऊँ। तो मैंने, इसलिए मैं हवा में नहीं उड़ती। आज अगर आप पैसे कमा रहे हो, लाखों कमा चुके हो, और किसी का आप ऐसे मजाक मत बनाइए कि ये तुम्हारा कर्मा है जो तुम्हारे पास पैसे नहीं है। तो याद कीजिए अपने दिन, अपने दिन याद कीजिए। और यार ऐसे पीछे मत पड़ो। अगर कोई आपको इनर वर्क नहीं देना चाहता है फ्री में, ये इनर वर्क क्या बड़ी चीज़ है मुझे बताइए। कुछ डिवाइन फेमिनिन्स के लिए अलग इनर वर्क, इन्होंने भी Reiki सीखी हुई है, इन्होंने भी Angel therapy सीखी हुई है, इन्होंने भी योगा सीखा हुआ, सब कुछ इंटरनेट पे पड़ा हुआ है। सिर्फ Reiki, Reiki के लिए गुरु की ज़रूरत होती है। ओके, Reiki की सारी इन्फॉर्मेशन हो जाएगी, लेकिन शक्तिपात के लिए आपको गुरु की ज़रूरत है। बाकी योगा के वीडियोस पड़े हुए हैं, रामदेव बाबा दुनिया भर की चीज़ें सिखा रहे हैं, वो पड़ा हुआ है। योग के ब्रह्म कुमारी सिस्टर शिवानी, कुछ नहीं आपको मिलता है तो ओम शांति सेंटर्स जाइए, सब कुछ फ्री में पड़ा हुआ है। वो अपना जीवन का त्याग करके आपकी सेवा के लिए बैठी है। That's the real divine feminines, that's the real feminine. सभी कुछ चीज़ों का त्याग कर, मैं भी नहीं हूँ शायद, पता है, मैं मेरे बुरे दिन में बताती हूँ, मैं ओम शांति सेंटर में भी गई थी कि मुझे रख लो अपने पास, मुझे रख लो अपने पास। तो उस लेडी ने मुझे क्या कहा, तुम्हारी हिस्ट्री मुझे पता है। मतलब क्या है मेरी हिस्ट्री, मुझे इतना बदनाम कर दिया था, गया था कि आज मैं नाश्ता भी खरीदती हूँ सुबह किसी से, तो इतनी जहरीली नज़रें होती है मेरे लिए कि मैं क्या बताऊँ। समटाइम्स बुरा लगता है कि हे ईश्वर, कि अगर आपने एक सोल पर्पस के लिए भेजा है तो इतनी जहरीली नज़रें। तो जानिए, समझिए, ये जर्नी सिर्फ पैसे कमाने की नहीं है, खुद का नाम लेके खुद को एक मुकुट पहनाकर डिवाइन फेमिनाइन बनने की नहीं है।
क्या सोल पर्पस कर रहे हो आप, मुझे बताइए। आप सोल पर्पस क्या कर रहे हो? कुछ ऐसा कीजिए जिसमें दूसरों का भी भला हो, आपका भी भला हो। मैं मानती हूँ फ्री में नहीं सिखाना चाहिए, लोगों को कदर नहीं होती। मैंने एक लड़की को सिखाया था, जबकि <laughs> मतलब मैंने फर्स्ट लेवल जो सीखा था वो हज़ार रुपये में सीखा था, लेकिन उसको मैंने ढाई सौ में फर्स्ट लेवल और ढाई सौ में सेकंड लेवल सिखाया था और पाँच सौ रुपये उसके बचे थे। क्या मैं बताऊँ आपको, जो इंसल्टिंग चीज़ें हम बता नहीं सकते। उस समय मुझे रियलाइज़ हुआ कि सच में मैंने बहुत गलत किया। जो एक जिसकी दो दो हज़ार पाँच पाँच हज़ार फीस लेते हैं लोग, वो मैंने ढाई सौ रुपये में दे, इसीलिए मेरी कदर नहीं हुई। इस उनको लगा ये कौन चिंदी चोर है जो सिखाने के लिए बैठी है, सिखाने के लिए। मैं बोलती हूँ कि मैं एक जगह गई थी, वहाँ लोगों से रे, रेकी सीख रहे थे लोग, और मैंने उनको कहा कि मैं आपको हज़ार रुपये में सिखा दूँगी, ग्रैंड मास्टर बना दूँगी, मेरे पास तो नॉलेज का भंडार है। बट उस समय ब्रांड नहीं था ना। आज मेरा एक चैनल ब्रांड हो चुका है, मैं एक डिवाइन फेमिनाइन हूँ, तो लोग मुझे रिक्वेस्ट करते हैं कि फ़ीस कम करो। तो मुझे वो दिन याद आता है कि जब मैं सिखाने के लिए बैठी थी, जब मैं फ्री में सिखाना चाहती थी, तब मुझे मेरे पास कोई सीखने के लिए तैयार नहीं था। तो दिन ऐसे बदलते हैं दोस्तों, तो घमंड मत कीजिए, जागृत रखिए अपनी आत्मा को। कर्मों कर्मों के नाम पे दूसरों को डराना, ये इस जर्नी को आप सीरियसली नहीं लोगे, ये बड़ी ऐसी जर्नी है, वैसी जर्नी है, पता नहीं कैसी जर्नी है। कुछ नहीं दोस्तों, ये सिर्फ सरेंडर की जर्नी है। आप सरेंडर करो, सोल पर्पस करो, लोगों का अच्छा करो, खुद का भी अच्छा करो, खुद का भी अच्छा करो, यही जर्नी है। डरा डरा के मुझे बताइए, मेरे पास वो जिसका मतलब हस्बैंड छोड़ के गया है, मतलब उसने क्या देखा होगा चैनल पे कि भाई रीयूनियन तो इनके चैनल पे होते हैं, ओके, इनके चैनल पे तो इन्होंने इनर वर्क खरीदा। उस हालत में मुझे बताइए, जो इंसान इतनी बुरी हालत में आपको हज़ारों रुपए दे रहा है, जबकि आपके पास सब कुछ है, आपके पास घर, हस्बैंड, बच्चे, डिग्री, बड़ी डिग्री, छोटी नहीं, आपके पास डिग्री है, पैसे, सब कुछ है, और आप ऐसी औरत से इनर वर्क, उसको इमोशनल ब्लैकमेल करके, क्योंकि वीडियोस में बताया जाता ना कि भाई रीयूनियन तो सिर्फ हमारे चैनल पे होते हैं, ये बहुत गलत है। क्योंकि एक रियल Twin FLAME को जो होता है किसी की भी ज़रूरत नहीं होता है, उसका थर्ड आई ओपन होता है, वो Aakashik Record बिना सीखे भी कर सकता है।
और अपने Aakashik Record देख सकता है, ईश्वर से कनेक्ट रह सकता, बस वो ईश्वर को सवाल पूछे, उसके जवाब उसको मिल जाते हैं। वो इनर वर्क अगर करना भी चाहे ना, ऐसे हाथ में आ जाएगा, ऐसे, समझ रहे हैं आप? तो मैनिफेस्टेशन पावर बहुत स्ट्रांग होती है। और दोस्तों जो ट्विन फ्लेम्स होते हैं वो सेवेंथ रेलम से आते हैं, जहाँ पे मुक्त आत्माएँ हैं। उल्टा उनको परमिशन नहीं है जन्म लेने की, उनको दूसरों के कर्मा अपने ऊपर लेने पड़ते हैं ताकि वो उस उनका चुकता करने के लिए जन्म ले, तो दूसरों का पाप वो भोगते हैं। इतनी एम्पैथी उनके अंदर होती है। तो एक डिवाइन सोल जो है, कैसे आप उसको कर्मा कर्मा करके ये कर सकते हो? सब माया है, माया से बचे रहिए, अंधे मत बनिए। चार पैसे क्या आ गए, दूसरे के इमोशंस के साथ ऐसे मत खेलिए।